नेताजी के स्वप्नों का भारत बनाना, वीर सावरकर के स्वप्न का भारत बनाना, ढेर सारे ज्ञात अज्ञात नामी अनामी शहीदों के सपनों का भारत बनाने की जिम्मेदारी आज आज की युवा पीढ़ी पर है, हम लोगों पर। और मित्रों, मैं फिर से एक बार कल भी कहा था, आज भी कह रहा हूं कि हमें आजादी के लिए लड़ने का मौका नहीं मिला, हमारा जन्म ही नहीं हुआ था, परंतु आजादी के लिए मरने का मौका तो हमसे छीना जा सकता है क्योंकि देश आजाद हो गया था, परंतु आजाद भारत के लिए जीने का मौका हमसे कोई नहीं छीन सकता। हमारे जीवन को हम भारत के विकास के लिए, भारत की उन्नति के लिए और भारत के गौरव के लिए समर्पित करना चाहे तो कोई नहीं रोक सकता। और यही है आजादी के अमृत महोत्सव का हमारा लक्ष्य। मित्रों, आज मैं जब यहां आया हूं, आजादी का अमृत महोत्सव भी चल रहा है और सुभाष बाबू का 125वां वर्ष भी चल रहा है। इसी पवित्र दिन पर, वर्ष में मैं आज यहां आया, जहां 30 दिसंबर 1943 में सुभाष बाबू ने आजाद भारत की मुक्त हवा में सांस लेकर अपने तिरंगे को फहराया था। मित्रों, नेताजी को, उनके जीवन को जब भी देखते हैं तो हमें हमेशा महसूस होता है कि नेताजी के साथ अन्याय हुआ है। आजादी के आंदोलन के इतिहास का एक तेजस्वी तारा, ध्रुव तारा, आज जब बच्चे इतिहास पढ़ते हैं और उसको देखते हैं तो मुझे लगता है जितना महत्व नेताजी को मिलना चाहिए उतना महत्व शायद नेताजी को नहीं मिला है। सालों तक देश के अंदर आजादी के कई जाने माने नेताओं को, उनके योगदान को छोटा करने का भी प्रयास किया गया, मगर अब समय आ गया है कि सभी को इतिहास में उचित स्थान मिलना चाहिए। जिनका योगदान था, जिनका बलिदान था, जिन्होंने जीवन न्यौछावर करे, उनको इतिहास में जगह मिलनी चाहिए, गौरवपूर्ण जगह मिलनी चाहिए। और इसीलिए इस इसीलिए इस द्वीप का नाम नेताजी सुभाष के नाम पर रखने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है। मित्रों, सरदार पटेल के साथ भी कुछ इसी प्रकार का अन्याय हुआ।
आज हम जिस भारतीय संघ को, गणराज्य को देख रहे हैं, कोई कल्पना कर सकता है 350 से ज्यादा रियासतों को जोड़ने का काम अगर सरदार साहब एक डेढ़ साल के कम अंतराल में न करते तो भारत का अस्तित्व होता क्या? अंग्रेज तो उनको जो करना था वो कर दिया था, सबको मुक्त कर दिया। आप यहां पर भी जा सकते हैं, वहां पर भी जा सकते हैं, स्वतंत्र भी रह सकते हैं। ये सारी रियासतों को, रियासतों को जोड़ने का काम और एक मजबूत भारत बनाने का काम सरदार पटेल ने किया। सरदार साहब को भी जितना सम्मान आजादी के बाद मिलना चाहिए नहीं मिला। मगर मित्रों, इतिहास ऐसा है जो अपने आप को दोहराता है। हम किसी को भी कितना भी अन्याय करने का प्रयास करें, काम जो होता है वो कभी छिपता नहीं है, कभी दिखता दबता नहीं है। और आज केवड़िया कॉलोनी में विश्व से सबसे बड़ी ऊंची प्रतिमा, भारत के अंदर नहीं विश्व में सबसे बड़ी ऊंची प्रतिमा नरेंद्र मोदी जी ने सरदार साहब की लगाई है, जिसको देखने के लिए दुनिया भर से लोग आ रहे हैं। सुभाष बाबू और सरदार पटेल दो ऐसे व्यक्तित्व थे आजादी के आंदोलन के। उस वक्त जो हुआ वो हुआ। आज सुभाष बाबू को पूरा देश सम्मान के साथ याद करे, इस प्रकार की व्यवस्था यहां पर हम करने वाले हैं। और इसीलिए जहां पर सुभाष बाबू ने ध्वज फहराया था, वहीं पर उसी तिथि पर 75 साल पूरे होने पर मोदी जी ने एक बहुत बड़ा तिरंगा लगाकर एक बहुत बड़ा टूरिस्ट स्पॉट भी बनाया है और एक देशभक्ति की जागृति का ऊर्जा केंद्र भी बनाया है। और ये द्वीप को भी हम आने वाले दिन में विकसित करने वाले हैं और विकसित कर कर यहां पर एक भव्य स्मारक सुभाष बाबू की स्मृति में बने, इस प्रकार की हम व्यवस्था करेंगे। और मोदी जी ने सुभाष बाबू के जन्मदिन को 23 जनवरी को पूरा देश पराक्रम दिवस के रूप में मनाए, इस प्रकार की एक घोषणा भी करी है। और देश की सभी सरकारें और केंद्र सरकार आज पराक्रम दिन को मना रही है। एक ओजस्वी तेजस्वी विद्यार्थी जो आईसीएस बना, उस जमाने में आईसीएस बनने का मतलब था पूरे जीवन का ऐशो आराम सुनिश्चित कर देना।
मगर सुभाष अलग उद्देश्य से पढ़ाई लिखाई करे थे। उन्होंने आईसीएस की एग्जाम अंग्रेजों की नौकरी करने के लिए नहीं दी थी। आईसीएस की एग्जाम पास करने का काम उन्होंने अंग्रेजों को किस प्रकार से यहां कर मूल समेत उखाड़ कर फेंक दिया जाए इसके लिए किया था। और इसलिए जब आईसीएस की एग्जामिनेशन में टॉपर होने के बाद भी अंग्रेजों की नौकरी नहीं स्वीकारी, राजनीति में आए, कलकत्ता के मेयर बने, कांग्रेस पार्टी के दो बार अध्यक्ष बने, कांग्रेस की कार्यनीति में उनके मतभेद हुए, कांग्रेस छोड़ी और फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया और आजादी का आंदोलन का एक नया अध्याय शुरू हुआ। द्वितीय विश्व युद्ध में जब अंग्रेज मुंह की खा रहे थे, तब सुभाष बाबू ने दुनिया अचंभित हो जाए इस वक्त तरह से कलकत्ता में अपने ही घर में नजरबंद थे। कलकत्ता से एक ग्रेट एस्केप के नाम से जानने वाला एक यात्रा शुरू हुआ। कलकत्ता से पेशावर, पेशावर से मॉस्को, मॉस्को से बर्लिन, 7275 किलोमीटर ये व्यक्ति गाड़ी से गया। इतनी ठंड में, जहां माइनस फोर्टी थ्री डिग्री टेम्परेचर हो, ऐसी ठंड में ये आदमी कलकत्ता से बर्लिन तक गाड़ी पे। कितनी जगस होगी, कितनी धधक होगी, देश प्रेम की ज्वाला कितनी जोर से प्रदीप्त होगी और स्वराज प्राप्त करने का कितना उत्कृष्ट उत्कृष्ट इच्छा होगी, तब जाकर ये मार्ग अंग्रेजों के पूरे राज को भेद कर बर्लिन तक पहुंचा था। पनडुब्बी से जर्मनी से इंडोनेशिया, इंडोनेशिया से जाप-, इंडोनेशिया से जापान और वहां से सिंगापुर, सत्ताईस हजार किलोमीटर की यात्रा पनडुब्बी के अंदर करने वाला आदमी सुभाष बाबू थे। देश को आजादी दिलाने के लिए आजाद हिंद फौज की रचना करी, रेडियो स्टेशन बनाया और इसी द्वीप पर आजाद हिंद फौज के द्वारा स्थापित किए हुए स्वतंत्र भारत की सरकार की घोषणा जापान ने कर कर इसको मान्यता दी थी। मित्रों, हम कल्पना कर सकते हैं जिस शासन का सूर्य दुनिया में कभी डूबता नहीं था, वो अंग्रेजों के खिलाफ इतना बड़ा संघर्ष कर कर उन्होंने आजादी दिलाने का प्रयास किया। खैर, उस वक्त भाग्य ने उनका साथ नहीं दिया, हम आजाद नहीं हो पाए। मगर क्या हम सुभाष बाबू के वो प्रयासों को भुला सकते हैं?
क्या सुभाष बाबू की ये देशभक्ति को हम दो दोयम स्तर का दर्जा दे सकते हैं क्या? क्या उनके आजादी के इतिहास में गौरवपूर्ण स्थान नहीं होना चाहिए? क्या उनके व्यक्तित्व से हजारों साल तक आने वाली पीढ़ियां प्रेरणा ले, इस प्रकार से उनकी स्मृति को संजोकर गौरवपूर्ण तरीके से सुभाष बाबू को देश और दुनिया के सामने नहीं रखना चाहिए?